सो गाइस, जैसे कि मैंने तुम लोगों को बताए थे कि periodicproperty का हर एक जो प्रॉपर्टी है ये तुम्हें बहुत अच्छा से समझना पड़ेगा। रियलिटी में वही है कि ये जो सारे प्रॉपर्टी है, Atomic size होता है, आयोनाइजेशन पोटेंशियल, सारे जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये सारे जो प्रॉपर्टीज़ होता है बहुत अच्छा से समझना पड़ेगा। तो आज वो दिन आएगा, आ गया, मतलब आज मैंने तुम लोगों को बोलने वाला हूँ कि Atomic size, आज उसी का हम लोग एक हिस्सा लेने वाले हैं, यानी कि बहुत बड़ा टॉपिक है, एक एक करके सब कुछ समझना पड़ेगा। आज फर्स्ट पार्ट खत्म करेंगे जो कि है Atomic size, और इससे ना सब कुछ रिलेटेड, जितने सारे periodicproperty है वो सारे इस Atomic size यानी कि एटॉमिक रेडी से रिलेटेड है। मतलब एक अगर तुम अच्छे से नहीं समझोगे तो बाकी का सारे कुछ भी नहीं समझ में आएगा। तो अच्छे से समझो। तो अच्छे से समझने के लिए क्या करना पड़ेगा ना, तुम्हें वीडियो में लाइक
तो ठीक है भाई, बहुत लाइक हो गया। अब मेरा टॉपिक में आओ। ये है Atomic size और एटॉमिक रेडी। तुम्हारे लिए एकदम तुम्हारे स्क्रीन में हाजिर हो गया है Atomic size और एटॉमिक रेडी। देखो भाई, दोनों ही सेम चीज़ है। अगर तुम एटॉमिक रेडी भी बोलो वो भी चलेगा, Atomic size भी बोलो वो भी चलेगा। एक्चुअली में एटॉमिक रेडी क्या है ये तुम्हें पहले जानना पड़ेगा। तो भाई देखो, what is atomicradii? The size of an atom depends on the distance between the valence shell and the nucle-, nucleus, that is the atomicradius. देखो, एटम का साइज हम उसी को बोलेंगे जब न्यूक्लियस से जो लास्ट सेल में जितना इलेक्ट्रॉन है, मतलब the distance between the valence shell, valence shell मतलब समझ रहे हो ना, जहाँ पे लास्ट इलेक्ट्रॉन, जिस सेल में लास्ट इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है उसको बोला जाता है वैलेंस सेल, और वहाँ से न्यूक्लियस तक जो डिस्टेंस है इसको बोला जाता है एटॉमिक रेडी, atomicradius, और बोल सकते हो Atomic size. तो क्या हुआ, the size of an atom depends on the distance between the valence shell and the nucleus, that is the atomicradius. बात सिंपल है, एटम है एक, उसका एक न्यूक्लियस है और उसका लास्ट में जो वैलेंस सेल है उस वैलेंस सेल से न्यूक्लियस तक डिस्टेंस को बोला जाता है Atomicradius, और Atomic size भी बोला जाता है। अब इतना स-, बोलने के बाद भी जिसको समझ में नहीं आया वो पिक्चर को देखो। यहाँ पे क्या है ना, एक एटम है, उसका न्यूक्लियस में क्या है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, और वहाँ से डिस्टेंस देखो, वैलेंस सेल में कितना इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। तो ये जो न्यूक्लियस से वैलेंस सेल तक जो डिस्टेंस है, एक, एक स्ट्रेट लाइन तुम खींच दो न्यूक्लियस से, अपने कॉपी में ड्राइंग भी कर सकते हो तुम, न्यूक्लियस से एक स्ट्रेट लाइन तुम वैलेंस सेल तक खींच, खींच दो तो वो हो जाएगा डिस्टेंस उसका, और उसी को बोलता है Atomicradius. तो सिंपल सा कंसेप्ट पहले क्लियर करो, इसके बाद तुमको सब कुछ समझ में आएगा कि Atomicradius कैसे डिपेंडेंट, कैसे periodicproperty में आता है, इसके वजह से periodicity का क्या चेंज, क्या कुछ भी होता है, ये समझ में आएगा। पहले ये वाला कंसेप्ट क्लियर करो कि Atomicradii क्या होता है या फिर Atomicradius क्या होता है। रेडियस का प्लूरल फॉर्म रेडी होता है, ठीक है।
तो ये कंसेप्ट अगर तुम्हें क्लियर हो जाएगा तो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर बढ़ते हैं, ठीक है। तो देखो, variation of atomic size along a periodic period and the group in the periodictable. देखो ये जो Atomic size है ना, ये हर वक्त सबके लिए सेम नहीं होता है, सब एलिमेंट के लिए Atomic size अलग-अलग होता है और ये मेंटेन होता है periodicity के वजह से। मतलब जो ग्रुप में चेंज होता है कुछ पीरियड, periodictable में दोनों चीज़ है, एक होता है पीरियड, एक होता है ग्रुप। अब पीरियड में भी ये Atomic size का कुछ इंक्रीजिंग ऑर्डर में जाता है, कुछ डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो सकता है, मतलब वेरिएशन एक होता है, सबका सेम नहीं होता है, थोड़ा-थोड़ा करके हो, हो सकता है बढ़ेगा, हो सकता है थोड़ा-थोड़ा करके कमेगा। अब क्या होगा वो हमें नहीं पता, अब भी पता चलेगा। तो चलो देखते हैं क्या होता है। तो देखो मेनली जो पीरियड में जो चीज़ देखा जाता है वो ये होता है कि the atomicradius generally decreases from left to right across a period. Atomicradius क्या होता है, जब भी हम लोग कुछ periodictable के ऊपर डिपेंड करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, जो एलिमेंट्स है उसका atomicradius जनरली डिक्रीजेस करेगा। पीरियड, पीरियड पहले समझो, पहले पीरियड को देखो, एकदम एक एलि-, एक periodictable ले लिया, उसका पीरियड, किसी भी एक पीरियड, दो नंबर पीरियड, तीन नंबर पीरियड को नोटिस करो, तीन नंबर पीरियड को नोटिस करो, ठीक है। वहाँ पे क्या हो रहा है ना, the atomicradius generally decreases, atomicradius generally decrease करेगा फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। और तुम तीन नंबर पीरियड अगर नोटिस कर रहे हो तो वहाँ पे सोडियम जरूर रहेगा, सोडियम के बाद क्या है, कुछ भी हो सकता है, सोडियम के बाद क्लोरीन है, इस साइड में बहुत सारे हैं, है ना। तो उधर में डिक्रीज कर रहा है, लेफ्ट के साइड में, लेफ्ट से जब राइट जा रहा है तो डिक्रीज कर रहा है। When we proceed along a period, electrons are added to the subshells. अब देखो भाई, क्यों डिक्रीज कर रहा है, क्यों atomicradius डिक्रीज करेगा? ये तो मैंने सिंपल सा भाषा कह दिए कि भाई जनरली डिक्रीज करेगा लेफ्ट से राइट तक जाने में इन द पीरियड, तो भाई क्यों होगा, तो इसके रीज़न यहाँ पे है। When we proceed along our period, electrons are added to the subshells of the same main energy level. With the addition of each electron, the nuclear charge increases by one. क्या होता है, जब हम लोग लेफ्ट से राइट तक जाते हैं तो स-, उसके साथ साथ क्या होता है ना, एटॉमिक नंबर भी बढ़ जाता है। जैसे ही एटॉमिक नंबर बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन भी बढ़ जाएगा ना, सिंपल सी बात है। इलेक्ट्रॉन जैसे बढ़ रहा है, लास्ट जो वैलेंस सेल है उसमें हायर इलेक्ट्रॉन हो, हो रहा है धीरे धीरे करके। जब पहले सोडियम पे देखोगे तो वहाँ पे वैलेंस सेल पे एक इलेक्ट्रॉन था, लास्ट में जैसे बढ़ रहा है तो एक से दो हो रहा है, दो से तीन हो रहा है। जैसे ही लास्ट सेल में इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है तो उस इलेक्ट्रॉन का मतलब एक अट्रैक्टिव फोर्स न्यूक्लियस के तरफ ज़्यादा हो रहा है, और अगर न्यूक्लियस के तरफ अट्रैक्टिव फोर्स ज़्यादा होगा तो उसका atomicradius उतना ही कम होगा। अब समझ में आया, जिसका अट्रैक्टिव फोर्स ज़्यादा होगा अब अट्रैक्टिव फोर्स कब ज़्यादा होगा? जब बाहर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रहेगा। ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रहेगा तब अट्रैक्टिव फोर्स ज़्यादा होगा, तब उसका रेडियस कम हो जाएगा। ये बात एकदम से क्लियर कर लो, ठीक है। The nuclear charge increases by one, hence the increased nuclear charge attracts the electron more strongly. ज़्यादा तगड़ा तरीके से, ऐसा नहीं है कि सोडियम को न्यूक्लियस नहीं खींचेगा, खींचेगा भाई उसके, लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर तुम क्लोरीन को देखोगे तो उसमें क्या है ना, बाहर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, बाहर सात गो इलेक्ट्रॉन है, तो क्या होगा ना, उसका न्यूक्लियस ज़्यादा स्ट्रांगली खींचेगा, और जहाँ पे भाई स्ट्रांगली खींचेगा तो उसका रेडियस जो है वो धीरे धीरे करके डिक्रीज कर जाएगा। तो इसीलिए कहा गया कि पीरियड में अगर मैं लेफ्ट से राइट तक जाता हूँ, जैसे कि लेफ्ट से तुम राइट तक जाओगे तो रियल सही में जो एलिमेंट्स है सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होते जाएगा लास्ट सेल में, और जिसके वजह से जो ल, इधर इधर के राइट साइड में सबसे लास्ट में कौन है, क्लोरीन है। तो क्या होगा ना, वहाँ पे क्लोरीन का सबसे स्ट्रांगली अट्रैक्शन होगा, जिसके वजह से उसका रेडियस कम हो जाएगा। अब तुम्हें मैं डायग्रामेटिकली समझ समझाता हूँ। देखो सोडियम एटम है, उसके बाहर कितना इलेक्ट्रॉन है, उसके बाहर एक इलेक्ट्रॉन है। तो देखो अगर भाई एक इलेक्ट्रॉन बाहर रहेगा तो अट्रैक्शन फोर्स क्या होगा, कम हो जाएगा, अट्रैक्शन फोर्स कम हो जाएगा, और जब ये अट्रैक्शन फोर्स कम हो जाएगा तो उसका रेडियस बढ़ जाएगा। सिंपल सी बात है। अब देखो क्लोरीन, उसके कंपैरिजन में क्लोरीन को देखो, क्लोरीन के बाहर टोटल सात इलेक्ट्रॉन है, सेवन इलेक्ट्रॉन। अब उस सेवन इलेक्ट्रॉन जब रहेगा तो क्या होगा ना, वहाँ पे ज़्यादा अट्रैक्शन फोर्स होगा। जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होगा तो न्यूक्लियस के न्यूक्लियस उसे ज़्यादा स्ट्रांगली खींचेगा, मतलब ज़्यादा ज़ोर से खींचेगा, और जब भी ये ज़ोर से अट्रैक्शन होगा तो क्या होगा ना, रेडियस बढ़ जाएगा। तो यही फंडा है। इसे अगर तुम अच्छे से समझ लिया, अपने कंसेप्ट में लगा लिया, तो इसके नेक्स्ट वाला जो ग्रुप वाला चीज़ है वहाँ पे भी सेम है। यहाँ पे बस लेफ्ट से राइट तक जाते जाते डिक्रीज हो रहा है रेडियस, और क्यों डिक्रीज हो रहा है ये मैं अब भी तुम्हें बता दिया, एकदम एक्सप्लेन करके बता दिया। मेरे को, मैं, मेरे को और नहीं बताना चाहिए, ठीक है। इससे तुमको पूरा समझ में आ जाना चाहिए कि भाई जिसका इलेक्ट्रॉन बाहर कम है तो उसका अट्रैक्शन कम होगा, तो अट्रैक्शन जैसे कम होगा तो उसका रेडियस बढ़ जाएगा, और जिसका अट्रैक्शन ज़्यादा होगा तो उसका रेडियस कम हो जाएगा, ठीक है। वैसे सेम चीज़ ग्रुप्स में भी किया गया। On moving down a group, group क्या है, नीचे की तरफ जा रहा है। On moving down a group the atomic radii of the elements increase with an increase in the atomic number. On proceeding downward in the group of electrons are added to the next main energy level which are farther from the nucleus. यहाँ पे भाई तुम्हारा एक सवाल आ सकता है कि भाई एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है तो इलेक्ट्रॉन भी लास्ट सेल में बढ़ेगा, लेकिन भाई ऐसा नहीं है, बढ़ते बढ़ते कब तक बढ़ेगा, आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाएगा तब फिर वही मेन एनर्जी लेवल और एक मेन सेल लेना पड़ेगा उसे, और मेन सेल जब भी वो ले लेगा तो क्या होगा ना, उसमें एक इलेक्ट्रॉन हो सकता है, दो इलेक्ट्रॉन हो सकता है, होगा नहीं, होगा कि नहीं बताओ।
तो क्या होगा ना, फिर उस, उसका जो Atomic radius है वो भी बढ़ जाएगा, क्योंकि लास्ट सेल में कम इलेक्ट्रॉन है। तुम पहले जितना भी भर लो, पहले का, पहले का सेल में तुम दो भर लिया, उसके बाद आठ भर लिया, उसके बाद भी आठ भर लिया, उसके बाद अगर तुम्हारा एक रह गया मतलब तुम्हारा रेडियस बढ़ गया। तब लास्ट सेल जो होगा उसमें इलेक्ट्रॉन का नंबर से यही ये वैरी करता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, जब नीचे के तरफ जाओगे, मान लो कि sodium, as example sodium, sodium के बाद आएगा पोटेशियम, तो पोटेशियम के, पोटेशियम पे क्या होगा ना, पहला जो के सेल वो फुल हो जाएगा, एल सेल भी फुल हो जाएगा, एम सेल भी फुल हो जाएगा, एन सेल में जा कर के वो क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन छोड़ देगा। तो क्या होगा, लास्ट सेल में कम इलेक्ट्रॉन है, उसमें क्या होगा, अट्रैक्शन कम हो जाएगा। जैसे ही अट्रैक्शन कम हो गया तो क्या Atomic radii बढ़ गया। इस हिसाब से तुम क्या बोल सकते हो कि ग्रुप में अगर मैं डाउनवर्ड में मूव करते हैं धीरे धीरे करके, तो उसका भी Atomic radius बढ़ जाता है। In case of period left to right move करोगे तो Atomic radius कम होता है, डिक्रीज करता है। लेकिन ग्रुप के हिसाब से डाउनवर्ड जब हम लोग मूव करते हैं up to down, then atomicradius increase कर जाता है। तो यही बात कुछ यही है। इस लिखा को पढ़ लो, नोट कर लो, अच्छा है, लेकिन कंसेप्ट समझ लो, पहले कंसेप्ट समझो, पहले मेरा बात समझो, फिर इसे लिखना, ठीक है। तो देखो वही मैं डायग्रामेटिकली अगर तुम्हें समझाऊँ तो सोडियम के बाहर क्या है, कम इलेक्ट्रॉन है। देखो तब क्या होगा ना, सोडियम के बाहर कम इलेक्ट्रॉन है, पोटेशियम के बाहर भी कम इलेक्ट्रॉन है, लेकिन क्या होगा ना, सोडियम का सेल कितना है, सोडियम तीन सेल लगाया, लेकिन पोटेशियम भाई चार सेल लगा रहा है। अगर जिसमें चार सेल लग गया तो तुम्हें, तुम तो उससे समझ ही सकते हो कि उसका रेडियस ज़्यादा हो गया। चार सेल लग गया तो चार सेल के लिए और एक सेल के लिए तो थोड़ा दूर जाएगा ना। तो इस हिसाब से हम लोग बोलते हैं जो ग्रुप के अप से डाउन जाता है उसका Atomic radius बढ़ता है, और जो पीरियड होता है उसका लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो उसका Atomic radius डिक्रीज हो जाता है। यही था सिंपल सा चीज़। और क्यों Atomic radius बढ़ जाता है, क्यों Atomic radius कम जाता है, ये सारे मैं बता दिया। तो आज ये अच्छे से पढ़ो और इसी से सब रिलेटेड है। एक अगर तुम अच्छे से जानोगे तो सारे कुछ भी अच्छे से पढ़ पाओगे, जितने भी सारे आयोनाइजेशन पोटेंशियल, यही एक्चुअली में यही वेरिएशन है। अब इस एटॉमिक रेडी, रेडी का भी बहुत सारे पार्ट होता है, वो अभी तुम्हें जानने का ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हारा इंटरेस्ट है तो मैं बता दूंगा, ठीक है। तो ठीक है, आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। बस इसको आज अच्छे से समझो, ये ही बहुत बड़ा कंसेप्ट है। अगर इसे तुम नहीं समझ पाओगे ना, कोई भी, कोई भी periodicproperty, मैं अभी से बोल रहा हूँ, अगर तुम इसे अच्छे से नहीं समझोगे तो कोई भी periodicproperty अच्छे से तुम नहीं समझ पाओगे। तो प्लीज़, प्लीज़ इसे अच्छे से समझो। लिखना नहीं है, पहले लिखना नहीं है, पहले कंसेप्ट समझना है, ठीक है। Thank you.